हाय गाइस, क्या हाल है आप सभी के? होप सो आप सभी अच्छे होंगे, आपकी स्टडी अच्छे से चल रही होगी। Guys this is CA Prabhjot और आज मैं सर आपको इस वीडियो में बहुत ही इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा, ठीक है जी। और इस वीडियो में आपके साथ कुछ बातें भी करूंगा, इसलिए सर आप ये वीडियो को पूरा एंड तक देखना। ये वीडियो सभी के लिए रेलेवेंट है, CA inter student sir new course के लिए भी और CA IPCC student sir old course के लिए भी, सभी के लिए रेलेवेंट है, इसलिए ये वीडियो को पूरा का पूरा एंड तक देखना। मैं आपको यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड करूँगा और सर आपके साथ कुछ बातें भी करनी है, ठीक है जी। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ। सर इंफॉर्मेशन ये है, आपको पता होगा कि हमने ना CA inter accounts new course के लिए, न्यू कोर्स के लिए ये free challenge series and free test series conduct करवाई थी, ठीक है जी। टोटल इसमें मैंने आपको चार चैलेंजेस प्रोवाइड किए थे और चैलेंजेस मैंने प्रोवाइड कर दिए थे और हमारे यहाँ पे तीन टेस्ट भी कंप्लीट हो गए थे, एक टेस्ट अभी पेंडिंग है। तो इसके लिए ना एग्ज़ाम अभी पोस्टपोन हुए हैं, तो मुझे यहाँ पे स्टूडेंट्स की काफ़ी ज़्यादा सर क्वेरी आ रही है कि ये जो हमारा टेस्ट एक पेंडिंग है, जो कि हमारा फोर्थ टेस्ट है, क्या वो एज़ पर शेड्यूल होगा? सर बिल्कुल, वो बिल्कुल एज़ पर शेड्यूल्ड होगा। जो हमारा टेस्ट है सर वो कल है, यानी कि फिफ्टींथ अक्टूबर को, बिल्कुल एज़ पर शेड्यूल होगा। सर इवनिंग में eight P M, around eight P M हम टेस्ट अपलोड कर देंगे अपने टेलीग्राम के चैनल पे। इसके बाद अराउंड टेन पी एम इसके आपको हिंट सोल्यूशन मिल जाएंगे, ठीक है जी। बिल्कुल ये एज़ पर शेड्यूल होगा, इसमें कोई भी चेंज नहीं है। काफ़ी स्टूडेंट्स इसके लिए पूछ रहे थे, इसमें सर कोई भी चेंज नहीं है, ठीक है जी। मैंने यहाँ पे आपको ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी थी। अब मैं आपके साथ कुछ बातें करना चाहता हूँ, इसको अच्छे से सुनना, ठीक है सर। सो अब हम यहाँ पे कुछ बातें करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे मॉक टेस्ट पेपर्स के रिगार्डिंग, ठीक है जी। मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे मुझे स्टूडेंट्स की क्या रिक्वेस्ट आई है। सर हमने क्या किया था, CA inter accounts new course और CA inter advance accounts new course, हमने क्या किया था, जो जो स्टडी मटेरियल आपके लिए एप्लीकेबल है, ठीक है ना, उस सभी को, उन सभी के चैप्टर कंपाइल करके एक पीडीएफ फाइल बना के हमने अपने टेलीग्राम पे शेयर किया था। आरटीपीस भी सभी के सभी कंपाइल करके दोनों के ऐसा ही किया था सर, अपने टेलीग्राम पे एक फाइल शेयर की थी सभी आरटीपीस कंपाइल करके, और सर इनके सजेस्टेड आंसर्स भी दोनों के कंपाइल करके एक एक फाइल बना के हमने अपने टेलीग्राम के चैनल पे शेयर किया था, ठीक है जी। अकाउंट्स का स्टडी मटेरियल पूरा सर सभी चैप्टर एक फाइल बना के शेयर किया था, इसके सभी आरटीपीस भी और इसके सभी सजेस्टेड आंसर्स भी, ठीक है। एडवांस अकाउंट का भी हमने ये किया था, सभी के सभी चैप्टर्स इसके कंपाइल करके एक ही फाइल बनाई थी स्टडी मटेरियल की, वो शेयर की थी। एडवांस अकाउंट्स के आरटीपीस भी ऐसे किए थे, सभी आरटीपीस कंपाइल करके, और सर इसके सजेस्टेड आंसर भी ये हमने शेयर किया था, ठीक है।
इसके बाद मुझे मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट ये आई है, स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर सभी टीचर्स कहते हैं, इवन आप भी कहते हो कि मॉक टेस्ट पेपर्स भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी हमें ट्राई करने चाहिए। मैंने कहा हाँ सर बिल्कुल ठीक है, ये आपको ट्राई करने चाहिए। और स्टूडेंट्स ने हम मुझे ये कहा कि मॉक टेस्ट पेपर्स को भी आप प्लीज़ कंपाइल करके दे दो, आप प्लीज़ कंपाइल करके दे दो मॉक टेस्ट पेपर्स भी, तो उसकी भी एक पीडीएफ फाइल बना के दे दो, हमें बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। तो मेरी स्टूडेंट्स के साथ इसके रिगार्डिंग में बात हुई है, तो स्टूडेंट्स सर ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है जी, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे मैंने कुछ स्टूडेंट्स से बात की है, तो वो स्टूडेंट्स क्या कह रहे हैं, वो स्टूडेंट्स ये कह रहे हैं कि सर जो हमारा अकाउंट्स और एडवांस अकाउंट्स का सिलेबस है वो पहले नवंबर 19 तक डिफरेंट था, इसके बाद मई 20 में हमारा ये चेंज हो गया। मई 20 का तो चलो यहाँ पे सर अटैम्प्ट ही नहीं हुआ, वो तो कैंसिल ही हो गया। मैं जनरली बता रहा हूँ कि सर मई 20 से वो चेंज हुआ था, अगर होता तो मई 20 के लिए वो सर चेंज होता। अभी नवंबर 20 का अटैम्प्ट है, तो इसके लिए आपको पता होगा कि सर हमारा सिलेबस ना चेंज हो चुका है। नवंबर 19 तक अकाउंट्स और एडवांस अकाउंट्स का सिलेबस डिफरेंट था, अभी सर ये मई 20 से ये हमारा चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स को स्टूडेंट्स ने यह कहा कि सर मॉक टेस्ट पेपर आप एक काम कीजिए, मई 20 और नवंबर 20 वाले हैं जो कि चेंज सिलेबस के साथ हैं, आप सिर्फ वो ही कंपाइल करके दे दीजिए। कुछ स्टूडेंट्स ने कहा सर आप पूरे मई 18 से कंपाइल करके दीजिए। तो यहाँ पे सर मेरे कुछ स्टूडेंट से बात हुई है, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे डबल ओपिनियन मुझे दे रहे हैं। अब आप बताओ, मैं आपके साथ बातें यही करना चाह रहा हूँ, अब आप बताओ क्या आपको ये पहले तो ये बताओ कि मॉक टेस्ट पेपर कंपाइल करके आपको एक पीडीएफ फाइल में चाहिए या नहीं चाहिए। अगर चाहिए तो बताओ सिर्फ मई 20 और नवंबर 20 का कंपाइल करके दे दूँ या सर मई 18 से पूरे कंपाइल करके दूँ। अगर आप मई 18 से देखोगे ना तो मई 18 से लेके नवंबर 19 तक जितने भी मॉक टेस्ट पेपर हैं वहाँ पे सर हमारा सिलेबस चेंज है। तो स्टूडेंट्स कह रहे हैं सर जो हमारे सिलेबस में होगा हम वो क्वेश्चन ट्राई कर लेंगे ना एटलीस्ट, आप इसलिए मई 18 से प्रोवाइड कर दो। और कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर हम यहाँ पे पजल हो जाएंगे, इसलिए आप प्लीज़ मई 20 और नवंबर 20 का ही कंपाइल करके दे दो। अब आप बताओ आपको क्या चाहिए, मैं सर उसके अकॉर्डिंगली प्रोवाइड कर दूंगा, दोनों का ही कर दूंगा, अकाउंट्स और एडवांस अकाउंट्स का। और अपने टेलीग्राम पे ही शेयर करूंगा, अपने टेलीग्राम के चैनल पे पीडीएफ फाइल शेयर हो जाएगी। आपने अगर टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर रखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर ज्वाइन नहीं किया हुआ तो टेलीग्राम का चैनल जरूर ज्वाइन कर लो सर, लिंक नीचे आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है जी। अदरवाइज टेलीग्राम पे सर्च कर लो सिंपली CA Prabhjot Singh, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, उसको जरूर ज्वाइन कर लेना, सारी चीज़ें आपको वहाँ पे मिलेंगी। अब मैं आपके साथ बातें यही करना चाह रहा हूँ, आप मुझे बताओ कि आपको ये mock test paper compile file एक कंपाइल फाइल आपको इसकी चाहिए या नहीं चाहिए, और आपको सर कहाँ से चाहिए, मई ट्वेंटी और नवंबर ट्वेंटी का चाहिए या सर मई एटीन से चाहिए। मुझे ये चीज़ सर नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। अदरवाइज ये मेरा नंबर है double nine one five eight two five double nine one. आप इस नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हो सर, टेलीग्राम भी कर सकते हो, जो आपका दिल करता है कर सकते हो। हमें ज़रूर बताना, तो हम उसके अकॉर्डिंगली ही काम करेंगे। ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है सर। सो अब यहाँ पे हमने ये मॉक टेस्ट पेपर्स के रिगार्डिंग तो बातें कर ली। अब मैं आपके साथ साथ कुछ बातें और करना चाहता हूँ। देखो सर, मैं आपके साथ अब ये कहना चाह रहा हूँ कि हम ना अपना रिलेशनशिप एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना चाह रहे हैं और सर क्या करना चाह रहे हैं, इसको ग्रो करना चाह रहे हैं। और ये ग्रो कैसे होगा, देखो अभी आप हमारे साथ अटैच हैं सर यूट्यूब के थ्रू या टेलीग्राम के चैनल के थ्रू, बिल्कुल। तो कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं, काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि हमारे साथ व्हाट्सएप और टेलीग्राम में पर्सनल यानी कि वन टू वन भी हमारे साथ अटैच हैं, जिन जिनके साथ हम वन टू वन कम्युनिकेट करते रहते हैं। ठीक है जी, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं। लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि हम सर ये जो रिलेशनशिप है वन टू वन वाला, इसको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करें। तो ये ग्रो कैसे होगा मैं आपको बताता हूँ। ये हमारा नंबर है double nine one five eight two five double nine one. आप इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप करें या सर टेलीग्राम करें, कुछ भी करें जो आपका दिल करता है। लेकिन कैसे करेंगे, किस सीक्वेंस में होगा, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप लिखें आपका नाम क्या है, आपकी सिटी क्या है, ठीक है जी। इसके बाद लिखें आपका कोर्स क्या है, न्यू है या ओल्ड है। इसके बाद आप थर्ड लिखें सर आपका ग्रुप कौन सा क्लियर है। इसके बाद आप लिखें सर आपका ग्रुप कौन सा पेंडिंग है। इसके बाद लिखें आपका अटैम्प्ट कौन सा है। जैसे कि अज्यूम करो एक सर स्टूडेंट है जिसका नाम है अंकित, ठीक है जी। अंकित ने कहा सर मेरा नाम है अंकित और मैं सर दिल्ली से हूँ, अज्यूम करो, ठीक है जी। तो यहाँ पे लिख दिया दिल्ली। इसके बाद न्यू या ओल्ड सर मैं न्यू था हूँ। इसके बाद ग्रुप क्लियर सर मेरा अज्यूम करो ग्रुप वन क्लियर है, ठीक है जी। इसके बाद ग्रुप पेंडिंग सर मेरा ग्रुप टू पेंडिंग है। इसके बाद अटैम्प्ट कौन सा है, अज्यूम करो मेरा नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी अटैम्प्ट है। तो इस सीक्वेंस में आप हमें भेजें, मुझे ना नंबर आपके सेव करने ईजी हो जाएंगे और मुझे पता चल जाएगा सर आपका ग्रुप कौन सा क्लियर है, तो उसके अकॉर्डिंगली हम यहाँ पे बातें कर पाएंगे, ठीक है जी। तो ये चीज़ है कि मैं आपको कम्युनिकेट करना हमें ईजी हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ इससे क्या होता था, मॉक टेस्ट पेपर था अभी जो स्टूडेंट्स हमारे साथ अटैच हैं मैंने उनके साथ बातें की हैं कि आपको कौन से अटैम्प्ट के चाहिए, जैसे कि मॉक टेस्ट पेपर की बात है जो मैंने आपको बताई है। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट्स से हम बातें नहीं कर पाए हैं क्योंकि हम वन टू वन उनके साथ अभी लिंक में नहीं हैं, तो इसलिए मैंने इस वीडियो में ये भी इंक्लूड किया सर मॉक टेस्ट पेपर आपको कैसे चाहिए। तो इस तरीके की अगर कोई छोटी छोटी बातें होंगी ना तो हम वन टू वन यहाँ पे अगर व्हाट्सएप या टेलीग्राम पे लिंक में होंगे तो हम बातें कर पाएंगे और आप भी मेरा ओपिनियन भी जान पाओगे और मैं आपका ओपिनियन भी जान पाऊंगा। अल्टीमेटली सर चीज़ आपको आनी है, जैसे मॉक टेस्ट पेपर मैंने आपको ही प्रोवाइड करने हैं, तो वो एक उसकी वैल्यू अच्छी बन जाएगी अगर आपका ओपिनियन भी होगा और आपको जो चाहिए वही चीज़ें मिलेंगी। तो अब इसी तरीके से हमें इस सीक्वेंस से ये व्हाट्सएप करें चाहे टेलीग्राम करें सर, जो आपका दिल करता है कर सकते हैं, लेकिन इसी सीक्वेंस में रखें। मुझे यहाँ पे ना सेव करना आपका नंबर ईजी हो जाएगा। जैसे कि अंकित सर, अंकित तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन अगर आप साथ में सिटी लिखोगे तो मुझे आपका नंबर सेव करना ईजी हो जाएगा, ठीक है जी। अज्यूम करो यहाँ पे सर आपका नाम है अंकित दिल्ली, ठीक है जी। न्यू ओल्ड सर आप न्यू से हो, अगर आपका ग्रुप कोई भी क्लियर नहीं है तो आप यहाँ पे लिख दो नो ग्रुप क्लियर। इसके बाद ग्रुप पेंडिंग आप कह दो सर बहुत ग्रुप पेंडिंग, अटैम्प्ट आपका नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी या अगर मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन है तो वो भी आप यहाँ पे लिख दें, ठीक है जी। इस तरीके से आप हमें व्हाट्सएप या टेलीग्राम ज़रूर करें। हम चाहते हैं कि आपके साथ सर हमारा लिंक अच्छा बन जाए और हम कम्युनिकेट अच्छा कर पाएँ, सो that आपको मेरी ओपिनियन भी पता चल जाए और सर मैं आपकी ओपिनियन भी पता कर पाऊँ और फिर उसके अकॉर्डिंगली हम वर्किंग करें, ठीक है जी। एक बात मैंने आपसे ये करनी थी, ठीक है जी, ये मैंने आपको कम्युनिकेट कर दी, ठीक है सर। अब मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, आपने यूट्यूब पे हमारे जो भी रिवीजन लेक्चर देखे हैं, ठीक है जी, उससे आपकी जो भी हेल्प हुई है उसके रिगार्डिंग में ना हमें इस नंबर पे double nine one five eight two five double nine one, चाहे सर व्हाट्सअप करें चाहे टेलीग्राम करें, इवन आप टेक्स्ट भी कर सकते हैं, हमारे पास सर उसका फीडबैक ज़रूर दें। आपका फीडबैक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। देखो हमने मैराथन रिवीजन भी अपलोड किए हुए हैं, उस बारे में बताओ कि सर आपको वो कैसे लगते हैं। और हमने यहाँ पे देखो C A inter accounts new course की इवन फ्री चैलेंज सीरीज और फ्री टेस्ट सीरीज भी कंडक्ट करवाई थी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो उसके बारे में आपका सर क्या फीडबैक है, आपको ये कैसी लगी, आपको इससे कितनी हेल्प हुई है, ये सारी चीज़ें हमें फीडबैक ज़रूर दें इसके बारे में, ठीक है ना। आपका फीडबैक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है, फिर हम और भी ऐसी ऐसी चीज़ें लेके आते रहेंगे। बस इस नंबर पे double nine one five eight two five double nine one, इस नंबर पे सर व्हाट्सअप करें, टेलीग्राम करें, टेक्स्ट करें, जो आपका दिल करता है करें, पर साथ में हमें बस फीडबैक ज़रूर दें, ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। सो अब मैं आपको यहाँ पे और क्या कहना चाहता हूँ सर, मैं आपको यहाँ पे एक छोटी सी एडवाइस देना चाह रहा हूँ। देखो एग्ज़ाम तो हमारे पोस्टपोन हो गए, अब कुछ स्टूडेंट्स क्या होगा सर, यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स लीनिएंट हो जाएंगे, कुछ स्टूडेंट्स लेज़ी हो जाएंगे। सर मैं आपको यही कहूँगा, ना ही आपने लीनिएंट होना है और ना ही आपने लेज़ी होना है। आप जिस स्पीड से अपना काम करते जा रहे थे सर वैसे ही करते रहो। ये जो हमारे एग्ज़ाम पोस्टपोन हुए हैं, जो आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा टाइम मिला है, उसको अच्छे से यूटिलाइज़ करो सर, इसको एज ए अपॉर्चुनिटी ट्रीट करो और साथ में जो हमारे पास एक्स्ट्रा टाइम मिला है उसको अच्छे से यूज़ करो। अपनी रिवीजन थोड़ी ज़्यादा कर लो और जो कॉन्सेप्ट आपके थोड़े से कम स्ट्रॉन्ग है उसको और स्ट्रॉन्ग कर लो, अच्छा हो जाएगा सर, एग्ज़ाम हमारे अच्छे हो जाएंगे, हम ईजिली पास हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। मेरी तो आपको यही एडवाइस रहेगी, आप लीनियंट बिल्कुल ना हो और सर लेज़ी बिल्कुल ना हो, ठीक है जी। जो हमें टाइम मिला है इसको अच्छे से यूटिलाइज़ करो, ठीक है सर।
सो अब यहाँ पे हमने सभी चीज़ें डिस्कस कर ली हैं। एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ कि हमने यहाँ पे क्या-क्या डिस्कस किया। सबसे पहले हमने डिस्कस किया कि हमारा टेस्ट एज पर शेड्यूल होगा। इसके बाद हमने मॉक टेस्ट पेपर्स के बारे में बात की। आप इसके लिए इवन इस वीडियो के नीचे कमेंट भी कर सकते हो कि आपको ये मॉक टेस्ट पेपर कैसे कंपाइलेशन इसकी चाहिए, आप नीचे कमेंट करके भी बता सकते हो, नहीं तो सर आप इस नंबर पे व्हाट्सएप या टेलीग्राम भी कर सकते हो। ठीक है जी। दूसरी चीज़ हमने ये डिस्कस की थी। तीसरा मैंने आपको कहा था कि आप इस नंबर पे व्हाट्सएप या टेलीग्राम करें और इस सीक्वेंस में करें सो that हम अपना लिंक बना पाएँ। इसके बाद फोर्थ मैंने आपको कहा था कि आप इस नंबर पे व्हाट्सएप या टेलीग्राम करें, जो रिवीजन लेक्चर से आपसे हेल्प हुई है, आपका सर क्या फीडबैक है वो हमें फीडबैक ज़रूर दें। ठीक है जी। फोर्थ चीज़ मैंने आपको ये बताई थी। फिफ्थ मैंने आपको कहा था कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो चुके हैं, आप लीनियंट और लेज़ी बिल्कुल ना हो। ठीक है जी, इसको एज ए अपॉर्चुनिटी यूज़ करें। ठीक है जी, तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें डिस्कस कर ली हैं। सो इस वीडियो में इतना ही। Thanks a lot for watching this video. अब मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है सर।